पुलिस प्रशासन को अपने पुलिस महकमे में ये एलान कर देते हैं कि आज से अपराधियों को दोड़ाना शुरू कर दिये तो वहीं दूसरी तरफ विहार में आए दिन अपराधियों का होसला बुलंद होते दिख रहा है दिन दाहरे कहीं बोली बारी कहीं लूट कहीं डकैती कहीं चोरी हत्या का जो अपराधि जो घटना है वो सामने आती नजर आती है बिहार में अपराधियों बेकॉप अपराधियों का जो होसला है वो बुलंद होते नजर आता है हाल यह मामला आपको बताए पटना से निकलकर सामने आ रही है जहां पटना में एक जोईनरी शॉप में कुछ अपराधि यानि कुछ चोर जो है वो जाते हैं पहले तो समान खरिते हैं यानि कुछ गहने खरिदें और गहने के बाद डकैती करते हैं हतियार के बल पर सोने का डिब्बा या उठा करके वहां से फरार हो जाते हैं कहां का ये पूरा मामला है कि स्थाना शत्र की पूरी मामला है और पुलिस कारेवाई में का क्या कर रही है अब आप अभी अभी राजधानी में पुलिस का इकबाल खत्म होता नजर आ रहा है ताजा मामला पटना की जकन पुर्थाना शत्र में दिन दहारे बेक ओफ अपराधियों ने बड़ी वारदात को अंजाम दिया है बताया जा रहा है कि एक स्कूटी सवार दो अपराधियों ने ज्विलरी दुकान में आकर पहले चान्दी के सिक्कों की खरिदारी की फिर वहीं दुकानदार से सोने के चेन दिखाने को बोला असुबज लक्षमी जविलर्स के मालिक सिसिर गुपता ने दोनों अपराधियों को चेन से भरा पूरा डबबा देकर चेन पसंद करवाने लगे पीड़ित दुकानदार की माने तो अपराधियों ने दुकानदार के पीछे रखे तक किये की मांग कि जिसके बाद जैसे द दोकांदार पीछे मुड़ा दोनों अपरादी चेन के गुच्छे का बॉक्स लेकर फरार होके जिसकी कीमत 15 लाक के उपर की बताये जारी हाला कि दोकांदार ने कुछ दूर तक चिलाते हुए अपरादियों का पीछा भी किया तब तक अपरादी यार पुपरपुल का की ओर तेजी से भाग निकले घटना के बाद पीड़ित सुबलक्षमी दुकांदार जकनपुर्थाना पहुचे जहां मामले को लेकर उन्हें ने एफ आई आर दर्ज करवाया पुलिस अब घटना स्थल पर लगे सीसी टीवी कैमरे को खंगालने में जुटी हुई है तो अपराधी एक स्कूटी सवार अपराधी आते हैं और धारदारन हथियार के बल पर जुएलरी का बॉक्स जो है वो लूट कर फराब हो जाते हैं पिदाल इसके वर में से इतना ही और पर वीडियो और अब्रेट्स के लिए आप देखते हैं नियूस फॉर्णीशन